So well hello friend, welcome back to new video. आखिर कब है गणेश चतुर्थी? सितंबर महीना बस शुरू हो चुका है, तो ऐसे में किस तारीख को गणेश चतुर्थी पड़ेगी, आइए हम आपको फटाफट से बता देते हैं। और साथ ही पूजा विधि, शुभ मुहूर्त, कब गणेश जी को स्थापना करें अपने घर पर, ये पूरी जानकारी देंगे। इस वीडियो को आपको अंत तक देखना है, भगा कर मत देखिएगा क्योंकि कुछ भी पॉइंट मिस होता है तो दिक्कत होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को गणेश उत्सव मनाया जाता है। इस दिन लोग अपने घर पर बप्पा जी को लाते हैं, पूरे विधि विधान से उनकी स्थापना करते हैं शुभ मुहूर्त में। इसके बाद 10 दिनों तक बप्पा को घर में रखते हैं। कुछ लोग 3 दिन, कुछ लोग 5 दिन, कुछ लोग पूरे 10 दिनों तक स्थापना करते हैं। इस दौरान भक्त उनकी खूब सेवा करते हैं, उनका प्रिय मोदक और लड्डू उनको भोग में चढ़ाते हैं, रोज दोनों समय आरती करते हैं। 10वें दिन गणपति जी का विसर्जन होता है। तो आइए तारीख जान लेते हैं स्थापना की, मुहूर्त, पूजा विधि और सारी चीजें जो आपके काम की हैं। इस साल शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि 6 सितंबर दोपहर तीन बज के एक मिनट पर शुरू होगा और इसका समापन 7 सितंबर को शाम पांच बज के सैंतीस मिनट पर समाप्त होगा। इसलिए उदया तिथि के अनुसार गणेश चतुर्थी 7 सितंबर को शनिवार के दिन मनाई जाएगी। अब ध्यान ये दीजिएगा कि आप गणेश जी को कब लाएं। देखिए, आप 6 तारीख को भी गणेश जी को ला सकते हैं, आंखों पे पट्टी बंधी रहेगी। 7 सितंबर को विधि पूर्वक स्थापना करिएगा, पंडित जी को बुलाइएगा। स्थापना करने के बाद आंखों की पट्टी हटाइएगा और 7 सितंबर से ही पूजा मानी जाएगी। देखिए, इनको लड्डू आप जरूर चढ़ाइएगा। भगवान गणेश को लड्डू का भोग लगाया जाता है। आप बेसन या बूंदी से बने लड्डू का भोग लगा सकते हैं। मोदक का भी भोग लगाया जा सकता है। इसके अलावा बप्पा जी को मोदक बहुत पसंद है। पुराणों में ऐसा उल्लेख मिलता है कि गणेश जी बचपन में अपनी मां पार्वती के द्वारा बनाए गए मोदक पल भर में चट कर जाते थे। ऐसे में आप इन दो चीजों का भोग तो जरूर लगाइएगा। वैसे तो बप्पा के लिए किसी मुहूर्त की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि शुभ मुहूर्त इन्हीं से बनता है। यानी कि कोई भी शुभ कार्य होने लगता है तो पहले गणेश जी की पूजा होती है, तो विघ्न हरता है, इनके लिए मुहूर्त की आवश्यकता नहीं पड़ती। फिर भी हिंदू पंचांग के अनुसार चतुर्थी के दिन गणपति जी की पूजा दिन में ग्यारह बज के तीन मिनट पर कर सकते हैं या मुहूर्त दोपहर में एक बज के चौंतीस मिनट तक रहेगा। पूजा विधि नोट कर लीजिए। गणेश चतुर्थी वाले दिन आप सूर्योदय से पहले उठिएगा, स्नान आदि करिएगा। अब घर के मंदिर में साफ सफाई करके गंगा जल से छिड़काव करिएगा। देखिए, गणपति जी को ला रहे हैं तो घर में साफ सफाई रखिएगा। इसके बाद भगवान गणेश जी को प्रणाम करते हुए 3 बार आचमन करिए, बप्पा की मूर्ति स्थापित करिए। इसके बाद गणेश जी को जनेऊ, वस्त्र, चंदन, दूर्ब, धूप, अक्षत, दीप, पीले वस्त्र और फल अर्पित करिए। ये आप खुद से भी कर सकते हैं, ब्राह्मण को बुलाकर विधिवत पूजा भी करा सकते हैं। पूजा करते समय भगवान गणेश जी को 21 दूर्ब जरूर अर्पित करिएगा। दूर्ब अर्पित करते समय श्री गणेशाय नमः का जाप कर सकते हैं और भगवान जी को लड्डू और मोदक का भोग लगाइएगा। पूजा के अंत में बप्पा जी की आरती मन पूर्वक, ध्यान पूर्वक, बड़े राग में हर्षोल्लास के साथ गाइएगा। अंत में प्रसाद बांटिएगा। इसी प्रकार से आपको 3 दिन, 5 दिन, 10 दिन, जितने दिन भी स्थापना करनी है, विधिवत पूजा करनी है, तो 7 सितंबर को गणेश चतुर्थी रहेगा। गणेश जी की स्थापना का समय मैंने आपको बता दिया है, पूजा विधि बता दी है, शुभ मुहूर्त बता दिया है, ध्यान दीजिएगा। और साथ ही जो चीजें बताई है उनका फेवरेट मोदक और लड्डू उसे अर्पित जरूर करिएगा। सो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।